Hello friends and welcome back to another episode. दोस्तों, आज के इस video में हम Chhota Dara से लेकर के बाटल तक का सफ़र तय करेंगे। Chhota Dara और बाटल ये Manali से Kaza के रास्ते में पड़ते हैं। और आखिरी जो आपने इस सीरीज़ में मेरा video देखा था वो हमने Chhota Dara पे ख़त्म किया था, जो इस रास्ते का सबसे टफ पार्ट अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा। तो दोस्तों, जनवरी का ये आखिरी वीकेंड आ गया है और काफ़ी बीच में वीडियोस मैंने डाले, लेकिन ये सीरीज़ बार बार मैं शुरू करता हूँ और गैप आ जाता है, मैं माफ़ी चाहता हूँ। कोशिश रहेगी कि सीरीज़ को कंटिन्यूसली मैं जल्द से जल्द पूरा कर सकूँ, बट फिर भी आ, जो लोग नए हैं उनको बता दें कि जून दो हज़ार इक्कीस में मैंने ये ट्रैवलिंग करी थी और Renault Triber में मैं हमारे हॉस्पिटल की टीम के साथ Manali से Kaza तक गया था ड्राइव करके। इस समय गाड़ी में हम दो बड़े और एक मेरा चार साल का बेटा, हम तीन लोग थे और काफ़ी सामान डिग्गी में था। और दोस्तों, ये जून एंड की बात है, तब तक बारिशें नहीं शुरू हुई थी इस एरिया में। जैसा आप देख सकते हैं काफ़ी सूखा है और धूल उड़ रही है, रास्ता कहीं पे भी गीला नहीं है। और जिन लोगों ने पुराने एपिसोड्स नहीं देखे उन्हें भी मैं एक ये टिप ज़रूर देना चाहता हूँ। आप अगर Manali से Kaza या Kaza से Manali का ट्रैवल करते हैं तो कोशिश यही करें कि आप अर्ली मॉर्निंग निकलें और दोपहर तक आप दूसरी तरफ पहुँच जाएं। कहने को तो एक सौ कुछ किलोमीटर का सफ़र है और गूगल चार या पाँच घंटे दिखाता है, लेकिन आपको आराम से नौ से दस घंटे इस ट्रैवलिंग में लग जाएंगे, क्योंकि रास्ता जैसा आप देख सकते हैं बहुत ख़राब है और बीच बीच में रास्ता है भी नहीं, आपको नदी के किनारे पत्थरों पर से होकर के जाना पड़ता है। और सबसे ख़राब जो पार्ट है, जैसा मैंने अभी कुछ देर पहले बताया, वो ये Chhota Dara का है। वैसे अब उस पर पुल बन गया है, आप इससे पिछले एपिसोड में देख सकते हैं, वहाँ पे एक छोटा पुल बना दिया है आर्मी ने, बी आर ओ ने। लेकिन उसके बावजूद भी दोपहर तक सारे ग्लेशियर्स मेल्ट होके इस रास्ते में पानी काफ़ी जगह बढ़ जाता है। और जाते हुए जहाँ हमें हार्डली पंद्रह से बीस वाटरफॉल्स या वाटर क्रॉसिंग्स मिली होंगी, तो वापसी में आराम से हमें करीब चालीस पैंतालीस वाटर क्रॉसिंग्स मिली थी। और कुछ जगह पे पानी थोड़ा ज़्यादा था सड़क पे, जिसकी वजह से टू व्हील ड्राइव गाड़ियों के लिए ये रास्ता दोपहर तक रिस्की भी होने लगता है। तो आप सबसे यही गुजारिश है, अगर आप फोर व्हील ड्राइव गाड़ी या किसी ऐसी गाड़ी में नहीं जा रहे हैं जिसका ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा है, तो आप सुबह सुबह निकल कर के समय से पहुँचें, ताकि आप बीच में कहीं फंसे भी तो और गाड़ियाँ आते जाते आपको मदद कर सकें।
तो दोस्तों ये गूगल के हिसाब से लगभग चौदह किलोमीटर का रास्ता है और हमें तेरह से चौदह मिनट लगने चाहिए इस रास्ते को करने में। बट जैसा आप देख सकते हैं video की स्पीड मैंने टू टाइम्स बढ़ाई हुई है, टू हंड्रेड टाइम्स स्पीड पे video चल रहा है, सॉरी टू टाइम्स। तो उस पर भी हमें लगभग बीस से चौबीस मिनट ट्वाइस the speed में इस सफ़र को पूरा करने में लगे। तो आप आराम से आधा से पौना घंटा या पौना घंटा से एक घंटे का टाइम लगा लें कि आपको लगेगा ये ट्रैवलिंग करने में। पहला एपिसोड था दोस्तों, हम लोग Manali से और Gramphu पहुँचे थे। Khoksar में हमने आ, रुके थे और फिर आगे Gramphu गए थे। Gramphu से फिर हम आ, Chhatru तक आए थे। छत Gramphu से रोहतांग पास और ये नीचे Kaza का Spiti का रास्ता अलग कट जाता है। तो हम Gramphu से नीचे Chhatru तक आए थे। Chhatru पे हम ब्रेकफास्ट के लिए रुके थे, वो आपका एपिसोड वन था। और एपिसोड टू में Chhatru से Chhota Dara तक हमने सीरीज़ में देखा था रास्ता कैसा है। बता दूं दोस्तों, ये जैसा आप देख सकते हैं कितना उबड़ खाबड़ रास्ता है, पूरा कैमरा वाइब्रेट कर रहा है, डैश कैम पूरा हिल रहा है। लेकिन इसके बावजूद भी जहाँ तक मेरे को याद है इस स्ट्रेच पे कहीं पे भी गाड़ी नीचे से नहीं टकराई है। एक दो जगह पत्थर पे जो लगी वो आ, Khoksar और Gramphu से Chhatru के बीच में लगी और वहाँ पे काफ़ी ख़तरनाक वाटर क्रॉसिंग्स उस समय थी। और उसके बाद जो आ, कहीं पे अगर मेरे को डर लगा या कहीं गाड़ी नीचे लगी ऐसा लगा तो वो आ, बाटल के बाद जब हम Kunzum Pass की चढ़ाई शुरू करते हैं उस रास्ते पे मेरे को ऐसा याद है कि शायद एक जगह नीचे गाड़ी लगी है। वो आप इस सीरीज़ के अगले video में देखेंगे क्योंकि नेक्स्ट इसका जो पार्ट है वो बाटल से और Kunzum Pass का होगा। Kunzum Pass से दोस्तों थोड़ा सा पहले ही Chandar Taal का रास्ता अलग कट जाता है और वहाँ से भी काफ़ी अंदर तक कच्चा रास्ता है, वाटर क्रॉसिंग्स हैं। और Chandar Taal का पार्ट हमने वापसी के टाइम कवर किया था, तो आप उस रास्ते का video वापसी में देख सकते हैं। जब ये सीरीज़ का रिटर्न मैं बनाऊंगा तब आप देख सकते हैं कि Chandar Taal का रास्ता कैसा है। और दोस्तों बाकी सब जगह तो गाड़ी आराम से चली गई, पहुंच गई, लेकिन Chandar Taal से बिल्कुल पहले आखिरी जो वाटर क्रॉसिंग थी वो मैं उसमें आपको बताऊं तो एसी के साथ चल रहा था हमारे आगे, जैसा आपने अभी पहले देखा था हमारे हॉस्पिटल की बोलेरो जा रही थी। तो उनकी वजह से काफ़ी धूल उड़ रही थी और हमने गाड़ी में एसी ऑन करके री, रिसर्कुलेशन पे कर रखा था ताकि अंदर धूल ना आए, और तब हम चल रहे थे। और आखिरी वाटर क्रॉसिंग में एसी के साथ ही मैं गाड़ी लेके चला गया और सडनली इंजन अंडर पावर होके Off हो गया। तो वहाँ एक जगह ऐसी रही जहाँ गाड़ी फंसी। और इस ट्रिप के लगभग दो हफ्ते या तीन हफ्ते बाद मैं अपने रिलेटिव्स के साथ भी Chandar Taal तक फिर गया था और तब गाड़ी में हम आ, पाँच पाँच अडल्ट्स, दो टीनेजर्स और एक मेरा चार साल का बेटा हम लोग थे। और उस टाइम भी दोस्तों फिर से गाड़ी उस जगह पे फंसी। तो वो लास्ट वाटर क्रॉसिंग एक ऐसी जगह है जहाँ मेरी गाड़ी दो बार फंसी है, लेकिन अदरवाइज़ ये Kaza Manali हाईवे जो कि इतना ख़राब रास्ता है और इस पूरे रास्ते में गाड़ी कहीं ख़राब नहीं हुई, कहीं पंचर नहीं हुई और आराम से पहुंच सके हम। मेरे को एग्जैक्ट माइलेज अभी ध्यान नहीं है कितनी आई होगी, लेकिन मेरे को उम्मीद है ग्यारह बारह या बारह तेरह के आसपास रही होगी। और जिनको नहीं पता, Triber का ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ बयासी एम एम का है और छब्बीस सौ कुछ एम एम इसका व्हील बेस है। तो व्हील बेस लंबा है और फुल लोड के लिए ग्राउंड क्लियरेंस कम है, लेकिन उसके बावजूद भी गाड़ी ने अच्छे से परफॉर्म किया, पूरे रास्ते में गाड़ी अच्छे से चली। और जैसा मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूँ, ज़रूर से बड़ी गाड़ी को साइड आप पहले दें। मैं भी उन बस को साइड देने के लिए साइड में रुक गया था, लेकिन बस वाला वहीं रुका रहा और उसने मेरे को आने के लिए इशारा किया तो फिर मैं चल पड़ा। बट मेरी कोशिश यही होती है कि एक तो चढ़ाई पे ऊपर आने वाली गाड़ी को पास मैं हमेशा दूं, और कोई बड़ी गाड़ी है तो उनको मैं पास हमेशा दूं किसी सुरक्षित जगह पे, क्योंकि जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों साइड में आ, खाई तो नहीं बट ढलान है और गाड़ी ऐसे में अगर नीचे एक भी टायर गया तो गाड़ी लुढ़क के नीचे जा सकती है। बहुत से लोगों का जान माल का नुकसान हो सकता है, ख़ासतौर से बड़ी गाड़ियों, बसों और ट्रकों वगैरह में। तो दोस्तों पहाड़ पे चलते हुए इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, आपकी गाड़ी छोटी हो, बड़ी हो, एस यू वी हो, कोई छोटी ऑल्टो हो, लेकिन फिर भी ये बस, ट्रक, ट्रैवलर, इनको आप ज़रूर पास दें, क्योंकि इन लोगों के लिए अच्छी जगह बहुत कम होती है जहाँ ये पास दे पाएँ। आपको जैसे ही जगह मिले आप इनके लिए साइड कर लें और इनको जाने दें, चाहे ऊपर आ रहे हैं या आपको ओवरटेक करके जाना चाहते हैं, बट आप सुरक्षित जगह उनको ज़रूर दें जहाँ से वो ओवरटेक कर सकें या आपके साइड से गुज़र सकें।
दोस्तों, जून एंड का टाइम है और तभी भी आप लोग देख सकते हैं पहाड़ की चोटियों पे ग्लेशियर्स और बर्फ़ इंटैक्ट है। बट इस पूरे रास्ते में आ, हमें आ, कहीं बर्फ़ का सामना रास्ते पे ऐसा नहीं करना पड़ा कि जिसकी वजह से हमारा टाइम कहीं पे वेस्ट हो या हमारे लिए ड्राइविंग ज़्यादा रिस्की बर्फ़ पे चलने में हो जाए, क्योंकि Kunzum Pass पे भी उस समय बर्फ़ ज़्यादातर पिघल चुकी थी। Kunzum Pass भी काफ़ी ऊंचाई पर है और <clears throat> Lahaul से Spiti को अलग करता है Kunzum Pass. मैं एग्जैक्ट हाइट मेरे को अभी याद नहीं है, बट अगले video में जब हम Kunzum Pass पे video ख़त्म करेंगे तब तक मैं आ, उसकी डिटेल ज़रूर ढूंढ करके रखूँगा और आपके साथ अगले एपिसोड में शेयर करूँगा। तो लाहौल को जैसे मैंने बताया Spiti से अलग करने वाला जो पास है, जो माउंटेन रिज है, वो Kunzum Pass है। और लाहौल Spiti पूरी एक ही डिस्ट्रिक्ट है, लेकिन लाहौल में और Spiti साइड में बहुत ज़्यादा फ़र्क आप स्टार्क कॉन्ट्रास्ट देखेंगे। लाहौल में फिर भी जैसा आप यहाँ पहाड़ों पे देख रहे हैं पत्थर हैं लेकिन हरियाली है। आप लाहौल के बाकी गांवों वगैरह में जाएं तो वहाँ पे आपको पेड़ पौधे भी दिखेंगे, आपको खेती होती भी दिखेगी। बट जब आप Spiti में जाएंगे, जब आप आगे इस video में, इस सीरीज़ में आगे देखेंगे, Spiti में जब हम पहुँचेंगे तब वहाँ पे बहुत ज़्यादा रेगिस्तानी सा माहौल है, रेत बहुत है, पत्थर बहुत है और पत्थर की ऐसी ऐसी आपको अलग अलग शेप और डिज़ाइन वहाँ पे दिखेंगे जैसे किसी ने बैठ के तराश रखा हो उसको। इसीलिए दोस्तों लोग Spiti आना, Kaza आना इतना पसंद करते हैं। तो <clears throat> Kaza में आ, हमारे हॉस्पिटल का सेंटर है जहां हम जा पाए और आ, कैंप के लिए हम लोग गए थे, अपना मेडिकल कैंप के लिए। उस टाइम पे ये video बनाया गया है, कोई लॉकडाउन का उल्लंघन नहीं है, बाकायदा परमिशंस लेकर के गवर्नमेंट से हमारे मेडिकल कैंप्स होते हैं जिसमें हमारी गाड़ियां साथ में गई थीं। और दोस्तों इस वजह से मेरे को काफ़ी कॉन्फिडेंस हो गया है कि जब Triber में हम Kaza तक जा सकते हैं तो लद्दाख के लिए भी कोशिश होगी इस साल की दो हज़ार बाईस में अगर हो सके तो हम लद्दाख तक ज़रूर ड्राइव करने की कोशिश करेंगे। वहाँ भी बीच में काफ़ी जगहें हैं जहाँ सड़क बहुत ख़राब होती है, पानी की क्रॉसिंग्स आती हैं, बट मेंटली हम प्रिपेयर्ड हैं। अभी फाइनल प्लानिंग देखनी है कैसे करना है, क्या करना है।
दोस्तों ये जो हमारा ट्रैवल अभी हो रहा है लगभग सुबह के साढ़े नौ नौ साढ़े नौ बजे के आसपास हो रहा है। तभी भी आप देख सकते हैं कितने वाटरफॉल्स हमने अभी तक पार किए हैं और सड़क पे जगह जगह पानी जमा हो रहा है, पानी हमें पार करना पड़ रहा है। और ऐसे उठे उठे पत्थर हैं, काफ़ी शार्प पत्थर भी बहुत जगह पे हैं, तो आपको बहुत बचा करके उनको स्टीयर करना पड़ता है गाड़ी को, कहीं नीचे आपके इंजन को वो डैमेज ना करे या उन पत्थरों से आपके टायर ना कट जाएं। तो इस ट्रिप पे दोस्तों इस जनवरी में ही मैंने अपने Triber का जो O E M metal engine guard है वो लगवा लिया था और इस ट्रिप पे उसका भरपूर फ़ायदा हमें मिला, क्योंकि जैसा मैंने बताया गाड़ी एक एक जगह एक या दो जगह Chhatru, Gramphu से Chhatru के बीच में टकराई थी और उसके बाद भी आगे जब Kunzum Pass की तरफ रास्ते में कहीं पे गाड़ी टकराई थी तो हमारे इंजन को कोई डैमेज नहीं हुआ, कैनिस्टर को कोई डैमेज नहीं हुआ, जो इंजन ऑयल का कैनिस्टर होता है उसको भी कोई डैमेज नहीं हुआ। मेटल गार्ड जो था वो थोड़ा सा दब गया और इंजन के साथ टकरा रहा था, जो कि Kaza पहुंच के गाड़ी को थोड़ा सा उठा करके हमने उसको गैप को वापस बनाया और आवाज़ चली गई। वो वाइब्रेशन जो आने लगे थे गार्ड के टकराने से वो चले गए। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा, अगर आप ऐसी किसी जगह पे ज़रूर आते हैं उबड़ खाबड़ रास्ते में तो अपनी गाड़ी में इंजन प्रोटेक्शन के लिए कोई प्लेट या गार्ड ज़रूर लगाएं। बहुत हेल्प होती है दोस्तों, एक ईज़ ऑफ माइंड, एक पीस ऑफ माइंड रहता है कि आ, कुछ होगा तो पहले गार्ड पे लगेगा और इंजन मेरा बचा रहेगा, इंजन में कोई डैमेज ऐसी जगह में नहीं होगा। दोस्तों Khoksar आखिरी जगह है जहां आपको जियो, बी एस एन एल और शायद एयरटेल के भी टावर मिलेंगे और Khoksar के बाद आपको आ, सीधा लोसर में जाकर के जियो का टावर आना शुरू होते हैं। तो बीच का ये करीब सत्तर साठ सत्तर किलोमीटर का जो उबड़ खाबड़ रास्ता है, इसमें कहीं आपके पास मोबाइल कनेक्टिविटी नहीं होती, कोई गांव बीच में ज़्यादा नहीं है जैसा आप देख ही सकते हैं, कोई रिहाइश नहीं है। तो यहाँ मोबाइल कनेक्टिविटी बहुत नहीं, बिल्कुल भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं बोलूँगा, बिल्कुल ही नहीं है। अगर आपकी गाड़ी कहीं कुछ ख़राब होती है, आप ओवर एडवेंचरस होते हैं और आप कहीं पर अपनी गाड़ी को, अपनी बाइक को कुछ डैमेज कर लेते हैं, तो आपको या तो यहाँ से पीछे Chhatru तक या आगे बाटल तक जाना पड़ेगा, और वहाँ पे जा कर के दोस्तों आपको आ, दूसरों को इन्फॉर्म करना पड़ेगा कुछ माध्यम से, या किसी गाड़ी में आप लोसर तक पीछे जाएं या आगे जाएं, या आप Khoksar तक पीछे जाएं और फिर पुलिस वालों को या टो सर्विसेज जो भी इमरजेंसी सर्विसेज हैं उनको कांटेक्ट करें। तो दोस्तों आप अपनी सावधानी बना करके रखें, अपनी गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस को ज़रूर ध्यान में रखें और बिल्कुल सावधानी से चलें। पानी के क्रॉसिंग्स में ध्यान रखें। अगर आपको लगता है कि पानी, आप दिन के टाइम में जा रहे हैं, पानी बहुत बढ़ गया है, तो पहले चाहे आप वॉक करके एक बार रेकी कर लें कि आ, मेरी गाड़ी निकलने लायक ठीक है या नहीं, बीच में पत्थर या कोई गड्ढा वड्ढा तो नहीं जिसका आपको ध्यान देना पड़ेगा। और हमारे राइट साइड पे दोस्तों ये जो नदी है ये चंद्रा नदी है और आगे जाके तांदी पे ये भाग या भागा नदी के साथ मिलती है और उसके बाद ये चंद्रभागा बन जाती है। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो पूरा पानी है ये Chandar Taal से निकल कर के आ रहा है। आसपास के ग्लेशियर्स का पानी इकट्ठा होकर के बह के Chandar Taal बनाता है और Chandar Taal का जो रन Off है वो निकल कर के Kunzum Pass के यहाँ से चंद्रा नदी की तरह बह के आता है। और बहुत ही अच्छा ये एमरल्ड ग्रीन जेड कलर सा आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। दिन में ये बहुत प्यारा रंग लगता है, ग्रीन ग्रे ब्राउन बैकड्रॉप पहाड़ों के और नीचे रेत का रंग और उसमें ये ग्रीनिश जेड कलर का पानी, बहुत ही सुंदर दोस्तों ये दृश्य लगता है। ये सब आप लेफ़्ट पे ग्लेशियर देख सकते हैं, बर्फ़ जमी हुई है जो ये पूरे साल जमी रहती है। <clears throat> तो आपको काफ़ी टाइम तक इस पूरे रास्ते में भी बर्फ़ नज़र आएगी। दोस्तों बाटल में एक शायद पीडब्ल्यूडी का गेस्ट हाउस भी है, हिमाचल प्रदेश पीडब्ल्यूडी का या हिमाचल प्रदेश टूरिज़्म का गेस्ट हाउस भी है। और वहाँ पे काफ़ी ढाबे हैं, रेस्टोरेंट तो नहीं बट लोकल ढाबे हैं जिनमें आप जा कर के खाना खा सकते हैं, नाश्ता कर सकते हैं। अगर आप थक गए हैं या आपको ज़्यादा देर हो गई है तो उन्हीं में रात में सोने का भी प्रोविज़न वो उन लोगों के पास होता है, आप वहाँ पे सो भी सकते हैं। और उन उन सब ढाबों में से, उन सब ईटरीज़ में से जो सबसे फेमस है दोस्तों वो है चाचा चाची का चंद्रा ढाबा। तो हम लोगों ने भी उन्हीं के ढाबे में जाके जितनी बार हम यहाँ से क्रॉस होके गए हमने वहीं पे रुके, वहीं पे नाश्ता किया या खाना खाया। बहुत अच्छा राजमा चावल, दाल चावल उनके पास मिलता है और पराठे भी सुबह के समय आपको मिल जाएंगे, मैगी आपको मिल जाएगी। अगर लकी हैं तो ब्रेड आमलेट वगैरह भी उनके पास आपको मिल जाएंगे। लास्ट में आप देखेंगे दोस्तों इस video में मैंने चाचा के साथ फ़ोटो भी डाली है और उनके ढाबे का बाहर से भी फ़ोटो मैंने डाली है इस video में आप लोगों के देखने के लिए। तो दोस्तों ये ऐसे रास्ता बिल्कुल लगभग नदी के लेवल पे आ जाता है और फिर ऐसे में अलग अलग आपको कट्स नज़र आएंगे। जैसे ये सीधा जाता रास्ता, उस पर ग्लेशियर आ गया है तो उससे अब नहीं जा सकते, तो हम ऐसे टर्न लेके, तो इसमें कई बार हम कंफ्यूज भी हो जाते हैं, कई बार हम भूल भी जाते हैं या गलत भी चढ़ जाते हैं। और बारिश में ख़ास तौर से आपको ध्यान रखना होगा। जैसा आपने अभी देखा एकदम न, बिल्कुल नदी के एज पे आकर के रास्ता मुड़ा, तो अगर आप बारिशों में ध्यान नहीं दे रहे हैं तो आप सडनली कहीं नदी में गाड़ी ना अपनी उतार लें। तो बहुत ध्यान से आपको ऐसे रास्तों पे सफ़र करना होता है, पूरे चौकन्ने रहें और अपनी गाड़ी की लिमिटेशंस को ध्यान में रखें, पूरे होश में आप गाड़ी को चलाएं, ऐसी आपसे गुजारिश है। देखने में दोस्तों बहुत इजी लगता है कि शायद बहुत आसान है इन रास्तों पे चलाना, लेकिन ड्राइवर के लिए बहुत ही टायरिंग हो जाता है, बहुत ही टीडियस हो जाता है। ऐसे उबड़ खाबड़ रास्ते पे आपकी बॉडी, बहुत सारा बॉडी रोल गाड़ी बॉडी को होता है, आपकी बॉडी हिलती रहती है, कंटिन्यूसली आप करेक्शन करते रहते हैं, स्टीयरिंग को आपको करेक्ट करते रहना पड़ता है। तो बहुत थकान भरा रास्ता ये हो जाता है एक ही स्ट्रेच में पूरा करने के लिए। बट क्योंकि जैसा आप देख सकते हैं हमारे पास दो गाड़ियां थी, एक हमारी बोलेरो और एक ये ट्रैवलर जो जा रही है, तो हम रिस्क ले सके कि अगर कुछ होता है तो हमें मालूम है कि आगे हमारी गाड़ियां हैं, थोड़ी देर तक हम नहीं पहुंचेंगे तो वो लोग हमें ढूंढते हुए ज़रूर आएंगे। तो ऐसे में आपसे भी गुजारिश यही है कि आप किसी कॉन्वॉय में चलें या दो तीन गाड़ियां आप अपने आगे पीछे आ, हो सके तो उनके बीच में आप चलें, ताकि कहीं आपकी गाड़ी में कोई दिक्कत आती है तो दोस्तों आप भी तुरंत बाकी लोगों की मदद मांग करके उस समस्या से आगे बढ़ सकें और आपको कोई आपको या आपकी गाड़ी को कोई हानि ना हो।
दोस्तों ये video अब ख़त्म होने वाला है, बाटल पहुंचने वाले हैं हम अब कुछ ही क्षणों बाद। जो लोग चैनल पे नए हैं मैं उनको बता दूं, मेरे ज़्यादातर वीडियोस दोस्तों ऐसे डैश कैम वीडियोस होते हैं ताकि आप लोग देख सकें, जान सकें कि आ, अगर आप इन रास्तों पे आने वाले हैं तो ये रास्ते कैसे हैं। मोस्टली मेरे वीडियोस अनकट होते हैं, अनएडिटेड होते हैं, अनलेस कि हमने कहीं ज़्यादा देर स्टॉप किया है तो तब मैं उस पार्ट को एडिट आउट करता हूँ, वरना रास्ता आपको कंटिन्यूस ही मिलेगा। आप पता लगा सकते हैं कि रास्ता कैसा है, क्या आप एक्सपेक्ट करें, किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, किन चीज़ों से बचना है, या आ, कौन से आपके लिए इंटरेस्टिंग खाने की जगहें हो सकती हैं, या और ऐसी बातें हो सकती हैं, जगहें हो सकती हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। तो ज़्यादातर आपको मेरे डैश कैम वीडियोज़ ही मिलेंगे। और यह भी आ, Manali से Kaza की एक सीरीज़ चल रही है, इसका ये तीसरा एपिसोड है। मुझे ऐसा लगता है कि लगभग तीन से चार एपिसोड अभी और लगेंगे यहाँ बाटल से और Kaza पहुँचने में। और उसके बाद दोस्तों इसका वहाँ हम जो लोकल इधर उधर साइट सीइंग के लिए गए थे उनका भी मैं रास्तों का वीडियो डालूँगा, उनके भी एपिसोड्स डालूँगा। और वापसी के लिए Chandar Taal का रास्ते का वीडियो मैं ज़रूर डालूँगा, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है आप सब लोगों के लिए जो Chandar Taal जाना चाहते हैं देखना। एक पॉइंट तक जाके दोस्तों गाड़ियाँ जाती हैं, उसके बाद आपको लगभग आधा पौना किलोमीटर पैदल ही चलना पड़ेगा, तो वो आप आने वाले एपिसोड्स में देखेंगे। और गुजारिश है, अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल पर नए हैं तो Subscribe करना ना भूलें। और दोस्तों हौसला अफजाई करते रहें, आपके कमेंट्स से, आपके सजेशन से बहुत हौसला मिलता है, बहुत हिम्मत मिलती है कि आगे दोबारा इन कंटेंट को या इन एपिसोड्स को मैं कंटिन्यू करूं, आगे बढ़ाऊं। तो आपसे विनती है, गुजारिश है कि आप लोग अपना कंटिन्यूस सपोर्ट ज़रूर बना करके चैनल पे रखें। आगे राइट पे हल्का सा जो सेटलमेंट आपको दिख रहा है, जहां ये लेफ़्ट वाला पहाड़ का डिप ख़त्म हो रहा है, वो बाटल है। वहाँ पे पहुँच के ये वीडियो ख़त्म हो जाएगा। और गुजारिश है, पसंद आया है तो ज़रूर आप लाइक और शेयर करना ना भूलें और लोगों के साथ जो Manali से Kaza या Kaza से Manali आना जाना चाहते हैं, ट्रैवल करना चाहते हैं, उनकी बकेट लिस्ट में है, तो आप उनके साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी जान सकें कैसे रास्ते पे आना है और उन्हें अपनी तरफ से क्या तैयारियां रखनी हैं।
और पानी, पीने का पानी और कुछ खाने के लिए चिप्स, बिस्किट, नमकीन वगैरह आप गाड़ी में ज़रूर स्पेयर रखें, ताकि बाय चांस कहीं कुछ ख़राब हो, दिक्कत आए तो आप लोगों के पास कुछ स्पेयर राशन हो। So thank you very much and I hope to see you very soon with another video in the coming weeks. So ये ब्लू सा जो राइट पे ढाबा है, ये चाचा चाची का चंद्रा ढाबा है और अभी आप उनके साथ फ़ोटो और उनके ढाबे की फ़ोटो भी अंदर से देखेंगे। सो thank you और जल्द आपसे दोबारा मिलते हैं।